Threads app launch होने के कुछ ही दिनों में 100 million user का आकड़ा क्रोस कर चुका है Threads app Twitter को टकर देने के लिए मार्क जगरबग ने launch किया है Threads app Twitter का copy है और इसमें Instagram की भी काफी similarity देखने को मिल जाती है फिर भी Threads app काफी popular हो चुका है launch होते ही सबसे ज़्यदा user base बढ़ाने वाला message Threads app नंबर वन पर है दुनिया बर के celebrities और क्रोड़ान लोग Threads app पर आ चुके हैं तो आईए समझते हैं कि Threads app को कैसे यूज करते हैं और इसमें क्या कुछ हमें नया देखने को मिलता है तो आईए सुरू करते हैं सबसे पहले Threads app को डाउनलोड करेंगे इसका लिंक आपको वीडियो के description में मिल जाएगा ओपन करेंगे तो कुछ इस तरह से Instagram की color theme के साथ ये app ओपन हो जाएगा Threads पर account बनाना काफी आसान है Just एक click में आपका account बन जाता है Instagram पर जो भी आपका account है वो यहाँ पर show करेंगा Simply tap करेंगे तो यहाँ पर detail show कर दी जाएगी जो भी आपका Instagram पर नाम और जो username है वो यहाँ पर show कर दिया जाएगा अब यहाँ से एक तो आप अपनी सारी detail को manually fill up कर सकते हैं या फिर import from Instagram पर click करेंगे तो जो भी आपके Instagram account पर information है वो सब यहाँ पर import हो जाएगी चलिए हम import from Instagram पर click करते हैं आयो शोर यह फिर से पुछ रहा है चलिए हम यहाँ से भी OK कर देते हैं और देख सकते हैं कि जो भी information हमारी Instagram पर थी जैसे नाम, username, profile picture, bio और link वो सब यहाँ पर आ चुका है अगर आपका पहले take में नहीं आता है तो re-import पर click करेंगे फिर से आ जाएगा उसके बाद continue करेंगे profile को public या private रखना चाहते हैं वो select करेंगे उसके बाद continue करेंगे अब यहाँ पर आपको सभी follower दिखा दिये जाएंगे आपके Instagram पर जितने भी follower हैं आप जिनको follow करते हैं उन्हें आप यहाँ से follow all पर click करके follow कर सकते हैं otherwise यहाँ से आप skip भी कर सकते हैं यहाँ से कुछ इनकी terms हैं जिने accept कर सकते हैं और join thread पर click करेंगे तो आपका thread account बन चुका है और same Instagram और Twitter की तरह आपको thread profile देखने को मिल जाती है नहीं कुछ खास यहाँ पर है नहीं यहाँ पर आप post को like कर सकते हैं comment कर सकते हैं retweet कर सकते हैं retweet की तरह यहाँ पर repost का option दिये दिया गया है उसके अलावा आप यहाँ से share कर सकते हैं first वाला home का option है और last में profile का option मिल जाता है और second last में like का option है यहाँ पर आपको सभी दिखा दी जाएंगे कौन-कौन से आपके follower जूट चुके हैं और उसमें verified कितने हैं mention कितने किये हुए हैं message कितने है reply कितने है वो सब आप यहाँ पर देख सकते हैं profile के section पर click करके अपनी profile देख सकते हैं काफी simple interface रखा गया है profile का यहाँ पर आपके सभी threads और आगे reply देखने को मिल जाता है setting के option पर click करके यहाँ से आपको settings बगरा भी देख सकते हैं ज़्यादा कुछ नहीं है Instagram की तरह आपको यहाँ पर कुछ settings और कुछ options देखने को मिल जाते हैं यहाँ पर thread post करने के लिए बीच में एक option मिल जाता है create का यहाँ क्लिक करेंगे तो आपको Twitter की तरह एक create menu देखने को मिल जाता है यहाँ से आप अपनी post को create कर सकते हैं attachment file के option पर क्लिक करके photo, videos, इतियादी को भी यहाँ से attach कर सकते हैं किसी को भी mention कर सकते हैं और search के option पर क्लिक करके किसी को भी search कर सकते हैं तो काफी simple सा interface है और इसे Instagram और Twitter का copy करके बनाया गया है काफी popular हो चुका है काफी agencies, companies, celebrities वगरा यहाँ पर आ चुके हैं अब आप Instagram से भी देख सकते हैं उसके लिए profile पर क्लिक करेंगे उपर three dot पर क्लिक करेंगे यहाँ आपको option मिल जाता है threads का आगे लिखा हुआ है new just उस पर क्लिक करेंगे तो इस परकार से आपको threads का interface देखने को मिल जाएगा यहाँ से भी आप threads को join कर सकते हैं यहाँ पर date, timing और आपके जो threads की username है वो यहाँ पर देखने को मिल जाती है ID मिल जाएगी, QR code मिल जाएगा आपकी ID का logo, name, सब कुछ यहाँ देखने को मिल जाता है और काफी कमाल का यहाँ पर यह interface है यहाँ से आप get threads की option पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से भी सिधे आप threads की profile पर पहुंच जाएंगे Instagram की profile पर भी आपको threads का बेच देखने को मिल जाता है जैस्ट इस पर क्लिक करेंगे इसे आप यहाँ से hide भी कर सकते हैं और threads profile view पर क्लिक करके आप अपने threads की profile भी देख सकते हैं यहाँ से आपको threads की profile देखने को मिल जाती हैं काफी simple profile है तो इस परकार से आप threads app का इस्तेमाल कर सकते हैं यह पुरी तरह से Instagram से connected हैं उमीद करते हैं आपको यह video काफी पसंद आया होगा